हेलो गाइज, मैं हूं राजू और आप देख रहे हैं education 33। डियर, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किताब को कैसे पढ़ेंगे ताकि किताब आपकी दीवानी हो जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। देखिए फ्रेंड, कोई भी बुक को पढ़ने का सही तरीका क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए फ्रेंड, जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं, चाहे कोई भी थ्योरी पढ़ रहे हैं, कोई भी सब्जेक्ट हो, वो मैटर नहीं करता है, लेकिन वो मैटर करता है कि आप क्या पढ़ रहे हैं, वो मैटर करता है। देखिए जैसे कि फ्रेंड, कोई भी स्टोरी अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसमें सबसे पहले आपका क्या काम होना चाहिए कि आपका माइंड फोकस होना चाहिए, ध्यान उस चीज़ पे होना चाहिए, उसके अलावा किसी चीज़ पे ध्यान नहीं होना चाहिए। उसके बाद पूरा पढ़ लें। सबसे पहले पूरा पढ़ने के बाद दूसरा टिप्स में आपको क्या करना है कि उसमें ये ढूंढना है कि इस चीज़ में मेन मेन हेडिंग क्या क्या है, मेन मेन लाइन क्या क्या है, यानी इम्पोर्टेंट लाइन क्या क्या है, यानी इम्पोर्टेंट चीज़ क्या क्या है। उसके बाद उसको ढूंढने के बाद अगर उस पूरा स्टोरी में अगर आपको मेन मेन लाइन पकड़ में आ गया तो उसको एक कॉपी में नोट कर लेना है। ठीक, अब देखिए तीसरा टिप्स ये है कि जो जो आपने मेन मेन हेडिंग को, इम्पोर्टेंट चीज़ को आपने कॉपी में नोट किया, उस चीज़ को उसके माध्यम से, उस थ्योरी के अकॉर्डिंग आप अपने माइंड से उसी थ्योरी को कैसे बना सकते हैं। सपोज that friend कि मान लीजिए कोई एक थ्योरी है, अगर मैंने इस थ्योरी को मैंने अभी रीड किया, रीड करने के बाद मैंने इम्पोर्टेंट लाइन अभी कॉपी में नोट किया, अब इस इम्पोर्टेंट लाइन के जरिए हमें स्टोरी बनाना है। ठीक, तो हमें कैसे स्टोरी बनाना है, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि किताबी भाषा को ध्यान नहीं देना है, आपको इम्पोर्टेंट लाइन पे ध्यान देना है और इम्पोर्टेंट लाइन के जरिए अपने भाषा से अपने भाषा में कोई भी क्वेश्चन का आंसर देना है। जब आप ऐसा चीज़ को बार-बार करने लगते हैं, बार-बार ट्राई करने लगते हैं, बार-बार इसी तरह रीड करने लगते हैं, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि किताब आपकी दीवानी हो जाएगी। क्योंकि फ्रेंड, पढ़ने का मेन तरीका यही होता है, लेकिन बहुत लोग इस तरीका को जानते हैं, बहुत लोग इस तरीका को नहीं जानते हैं। वो क्या करते हैं, अंधाधुन किताब को रटते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, फिर लिखते हैं, बाद में लिखते हैं, तो उसमें आपका माइंड बोरिंग मिलेगा। माइंड क्या चाहता है जानते हैं? माइंड चाहता है कि कौन ऐसा चीज़ है जो मुझे हल्के से आ जाए और मुझे जल्दी आ जाए, तो मुझे आसान लगे। तो मैंने जो आपको बताया कि पहली बात आपको करना है कि वो छोटा-छोटा चीज़ को नोट कर लेना है और छोटा-छोटा चीज़ को नोट करने के बाद उसी के अकॉर्डिंग आपको अपने माइंड से एक स्टोरी बनाना है। तो जब आपका उस स्टोरी के जरिए आपका भी स्टोरी मैच होने लगे तो समझ जाना कि आपने जो पढ़ा वो चीज़ आपके माइंड में फिट हो गया। ठीक है, तो ये है मेन तरीका जो कि थोड़ा सा आपको करना है। ठीक है, तो ये थी आज की वीडियो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you my dear friend.